जो प्रीवियस ईयर में आई हैं, बार बार जो पूछी जाती हैं, उन सारी रचनाओं का संकलन है। ये गद्य से रिलेटेड रचनाएं सारी होंगी। इसके बाद हम काव्य से रिलेटेड सारी रचनाएं लेकर के आएंगे। सबसे पहले इनको हम लोग पढ़ते हैं। एक बार हम उम्मीद करते हैं कि आपने शेयर कर दिया होगा, थोड़ा सा स्टेटस लगा लीजिए आज, क्योंकि आज की क्लास बेहद महत्वपूर्ण है। कमेंट तो हम पढ़ेंगे लेकिन बाद में पढ़ेंगे। हमारे सामने जो पहली रचना है ये क्या है? प्रीवियस में आई हुई, प्रीवियस यानी पूर्व वर्षों में आई हुई कठिन रचनाएं। यहां पर जो नॉर्मली जो आपको पता होती हैं उन रचनाओं के अलावा जो रचनाएं ज्यादा कठिन होती हैं याद करने में और कदाचित पूछी जा सकती हैं वो रचनाएं हैं। ठीक, यहां नॉर्मल जो रोज पूछी जाती हैं, रोज आप पढ़ते हैं, वो नहीं है। कुछ हटके रचनाएं यहां पर हैं जो प्रीवियस ईयर में अनसॉल्व्ड पेपर से संकलित की गई हैं, पूरे पुराने 2013 से लेकर के जितने भी अनसॉल्व्ड पेपर हैं। तो पहली रचना आपके साथ है मानव धर्म सार, आई हुई रचना है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। ठीक है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना है मानव धर्म सार। इसके बाद हिंदी कोविद रत्नमाला जो कि श्याम सुंदर दास की रचना है। हिंदी कोविद रत्नमाला किसकी है? श्याम सुंदर दास की रचना है। फिर आती है दोहा कोश, जहां जो रचना आपको आती है ठीक है, नहीं आती है तो आप नोट कर लीजिए, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। <clears throat> दोहा कोश सरहपा की रचना है और सरहपा हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं। ठीक है, प्रथम कवि माने जाते हैं। सातवीं शताब्दी में राहुल सांकृत्यायन ने, किसने? राहुल सांकृत्यायन ने इनको क्या माना? हिंदी का पहला कवि माना सरहपा को। दोहा कोश इनकी रचना है सरहपा की। गीतिका निराला की रचना है। निराला बोले तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला गीतिका, यानी अनामिका, परिमल, गीतिका और तुलसीदास सरोज स्मृति जैसी रचनाएं लिखने वाले हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। निराला छायावाद के अप्रतिम हस्ताक्षर अर्थात एक अनुपम कवि हैं, अपने निराले अंदाज के लिए जाने जाते हैं और मुक्त छंद के प्रणेता कह सकते हैं, मुक्त छंद के प्रवर्तक हैं निराला। सुनीता क्या है? सुनीता एक उपन्यास है। त्यागपत्र और सुनीता क्या है? ये उपन्यास है और जैनेन्द्र कुमार की ये उपन्यास है। जिंदगी और जोंक ये अमरकांत की रचना है। जिंदगी और जोंक किसकी है? अमरकांत की रचना है। फिर आती है बात जय मयंक जस चंद्रिका, जय मयंक जस चंद्रिका मधुकर कवि की रचना है। जय मयंक जस चंद्रिका किसकी है? मधुकर कवि की है। हमारे साथ एक बार आप भी बोल दिया करो, जय मयंक जस चंद्रिका मधुकर कवि। हंसते हैं रोते हैं, हंसते हैं रोते हैं हरिशंकर परसाई की रचना है। हरिशंकर परसाई जिन्होंने निंदा रस लिखा, हरिशंकर परसाई जिन्होंने <clears throat> विकलांग श्रद्धा का दौर लिखा, वही हरिशंकर परसाई हैं। व्यंग्यकार के रूप में जाने जाते हैं। किसके रूप में? व्यंग्यकार के रूप में जाने जाते हैं। और कविकुल कल्पतरु, ठीक है, कविकुल कल्पतरु जो रचना है वो चिंतामणि की रचना है। चिंतामणि की रचना कौन सी है? कविकुल कल्पतरु जो रचना है वो चिंतामणि की है, ठीक, याद रखिएगा। फिर है संधिनी। संधिनी क्या है? अगर संधिनी हम देखें तो संधिनी जो है वो गीत संग्रह है, ठीक है, क्या है ये? गीत संग्रह है महादेवी वर्मा का। संधिनी क्या है? गीत संग्रह है महादेवी वर्मा का, ये गीत संग्रह है, ठीक। इसके बाद रचना का नाम आता है आलोक पर्व। आलोक पर्व जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। आलोक पर्व हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है। और श्रृंगार रस मंडन बहुत बार आपने पढ़ा होगा, विट्ठलनाथ इसके लेखक हैं। फिर इसके बाद आता है बंगाल का अकाल। ये थोड़ा सा समझने की बात है। ये जो बंगाल का अकाल है इसको हम दो लोगों के साथ जोड़ते हैं, दो लोगों की रचना है। बंगाल का अकाल अगर हम बात करते हैं कविता की, तो ये कविता हरिवंश राय बच्चन की है। हरिवंश राय बच्चन जी की कविता है बंगाल का अकाल, और प्रकाश चंद्र गुप्त जी का लिखा हुआ रिपोर्ताज है बंगाल का अकाल। तो बंगाल का अकाल आप याद कर लीजिएगा। अगर ऑप्शन मान लीजिए आपने हरिवंश राय बच्चन पढ़ा, आपने हरिवंश राय बच्चन याद किया कि बंगाल का अकाल तो हरिवंश राय बच्चन की है, वहां ऑप्शन में हरिवंश राय बच्चन नहीं मिलते हैं तो आपको प्रकाश चंद्र गुप्त मिलेंगे, या फिर आपसे पूछ लिया जाएगा कि बंगाल का अकाल किस विधा की रचना है, तो अगर काव्य विधा की रचना है तो हरिवंश राय बच्चन की होगी, या फिर रिपोर्ताज विधा की रचना ज्यादा मशहूर है, प्रकाश चंद्र गुप्त का ये एक रिपोर्ताज है। <clears throat> धरती गाती है देवेंद्र सत्यार्थी, तो ये धरती गाती जो है रचना है देवेंद्र सत्यार्थी की, और शायद आपने पहली बार इस रचना का नाम सुना होगा, लेकिन सौभाग्य की बात है या यूं कहें कि दुर्भाग्य की बात है, कुछ भी कह सकते हैं। अगर आपको याद है ये रचना तो सौभाग्य की बात है, नहीं याद है तो दुर्भाग्य की बात है। ये रचना पूछी गई है, पिछले वर्षों में पूछी गई है। अतिचार भी पूछी गई रचना है। अतिचार मुनिजिन विजय की रचना है। किसकी है? मुनिजिन विजय की रचना है।
भूले बिसरे चित्र किसकी है? भूले बिसरे चित्र जो है ये भगवती चरण वर्मा की है। ठीक है, उपन्यास भगवती चरण वर्मा की भूले बिसरे चित्र। चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा की एक और उपन्यास है जिसका नाम हम चित्रलेखा देते हैं। ठीक है, चित्रलेखा भी भगवती चरण वर्मा की उपन्यास है। फिर बात कर लेते हैं भूले बिसरे चेहरे। अभी आपने पढ़ा भूले बिसरे चित्र, अब भूले बिसरे चेहरे पढ़ो। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, ठीक है, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की रचना है क्या? भूले बिसरे चेहरे। तो भूले बिसरे चेहरे कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की रचना है और भूले बिसरे चित्र भगवती चरण वर्मा की उपन्यास है। याद रखिएगा। सारिका पत्रिका की अगर बात करें तो पूछी गए सारे सवाल, ये हमने कहा कि प्रीवियस ईयर में पूछी गई रचनाएं हैं ये, और कक्षा 11 में आप हो चाहे 12 में हो चाहे जिस क्लास में हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। और खासकर ये यूपी बोर्ड 2024 यानी कि कक्षा 12 के लिए सामान्य हिंदी और साहित्य हिंदी दोनों विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट हैं और टारगेट उन्हीं को रख के किया गया है। बाकी पढ़ सभी क्लास के लोग सकते हैं, लेकिन खासकर कक्षा 12 के जो विद्यार्थी हैं सामान्य हिंदी और साहित्यिक हिंदी के, वह सभी बड़े ध्यानपूर्वक पढ़ें। सारिका पत्रिका है मोहन राकेश की, याद रखिएगा, बहुत पूछी गई है। खालिक बारी अमीर खुसरू की रचना है खालिक बारी। तो अमीर खुसरू ने पहेलियां लिखी, मुकरियां लिखी, दो सुखने लिखे, गजल लिखे, खालिक बारी लिखी। ठीक, अब देखिए नूतन ब्रह्मचारी, नूतन ब्रह्मचारी, ठीक है, नूतन ब्रह्मचारी बाल कृष्ण भट्ट का है। एक अजान सौ सुजान, नूतन ब्रह्मचारी ये बालकृष्ण भट्ट की रचनाएं हैं। अलंकार नाम की एक रचना है और ये एक लेख है अलंकार, जो कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित है। लेख लिखा गया था। अलंकार आखिर क्या है, अलंकार की परिभाषा, इसमें सारी चीजें बताई गई हैं। तो अलंकार नाम की जो रचना है वो आचार्य शुक्ल की लिखी गई है। पूछा गया सवाल। मुद्रा राक्षस नाटक है, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक है। मुद्रा राक्षस संस्कृत का भी नाटक है, विशाख दत्त का है, और भारतेंदु भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो नाटक है वो हिंदी में है। ठीक, भाग्यवती जो है वे कहानी है, श्रद्धाराम फिल्लौरी की भाग्यवती है। ठीक है, भाग्यवती श्रद्धाराम फिल्लौरी, यहां विधा ध्यान नहीं आ रही है, कहानी है या उपन्यास ये ध्यान नहीं है, तो आप भाग्यवती श्रद्धाराम फिल्लौरी लिखिए, डाउट क्लास में बता देंगे। कालिदास की निरंकुशता महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना है। कालिदास की निरंकुशता क्या है? महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना है। और आप रेगुलर बने रहिए, शाम आठ बजे लाइव क्लासेस आठ बजे के बजकर पंद्रह मिनट पे, साढ़े आठ पे, साढ़े आठ और आठ यानी आठ बजकर तीस मिनट से पहले और आठ बजे के बाद हमेशा इस मध्य में क्लासेस लाइव होती हैं इंटरमीडिएट की। बोर्ड परीक्षा के सुबह तक, यानी आपका पेपर दोपहर से होगा तो सुबह तक हम आपके साथ जुड़े रहेंगे जब तक आपको हम भेज नहीं देंगे हिंदी का पेपर देने, तब तक आपके साथ हैं और आप भी साथ बने रहिए। इसके लिए नॉर्मल सा कुछ नहीं करना होता है, आपको सब्सक्राइब करना होता है, टेलीग्राम ज्वाइन करना होता है, व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन करना होता है, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में रहती है। यह आपके फायदे की चीज है क्योंकि एग्जाम के साथ भी, एग्जाम के बाद भी, एग्जाम के रिजल्ट के दिन तक हम आपके साथ रहते हैं और बाद में आपको कहां पढ़ना है, क्या पढ़ना है, इसके साथ भी हम रहते हैं। गुड़िया भीतर गुड़िया बहुत अच्छी रचना है, मैत्रेयी पुष्पा की रचना है। गुड़िया भीतर गुड़िया उपन्यास मैत्रेयी पुष्पा का है। हरिवंश पुराण, ये पुराणे नहीं पुराण है, हरिवंश पुराण गजाधर लाल की रचना है। मुकरियां हमने कहा था, मुकरियां अमीर खुसरू की हैं, पहेलियां मुकरियां। पृथ्वी पुत्र रचना है, ये क्या है? पृथ्वी पुत्र रचना है, पृथ्वी पुत्र वासुदेव शरण अग्रवाल की है, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, अग्रवाल की रचना है, वासुदेव शरण अग्रवाल की। इत्य अलम जो है वो अज्ञेय की रचना है। बावरा अहेरी भी, बावरा अहेरी भी कि, किसकी है? अज्ञेय की है। और बावरा अहेरी सूर्य को कहा गया है। कभी कभी ये प्रश्न पूछा जाता है कि बावरा अहेरी में आखिर बावरा अहेरी है कौन, तो अज्ञेय जी ने सूर्य को बावरा अहेरी कहा है, ठीक है। कालजयी रचना का नाम है, भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र की है कालजयी। अलका, निरुपमा ये सब निराला की हैं। अलका है, निरुपमा है, बिल्लेसुर बकरिया है, ठीक है, चतुरी चमार है, ये सब <coughs> निराला की रचनाएं। <coughs> देखिए महत्वपूर्ण गद्य रचनाएं, अभी तक तो आपने जो प्रीवियस में आई वो देखा, अब आप देखिए कि आने वाली और कौन कौन सी रचनाएं हैं जो गद्य की हैं। प्रमुख गद्य रचनाएं हम आपको यहां बताएंगे, रचनाओं की विधा बताएंगे और रचनाकार बताएंगे। अंडे के छिलके एकांकी है मोहन राकेश की। अंडे के छिलके क्या है? एकांकी है मोहन राकेश की। अतीत के चलचित्र रेखा चित्र है, तो चित्र है तो चित्र है, इसलिए महादेवी वर्मा की रचना है अतीत के चलचित्र।
और अंधेर नगरी क्या है? अंधेर नगरी जो है वो नाटक है, और ये किसका नाटक है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। अंधेरे बंद कमरे में उपन्यास है मोहन राकेश का। अंबपाली भी क्या है? नाटक है। राम वृक्ष बेनीपुरी का नाटक है अंबपाली, बहुत बार पूछा गया है। अजात शत्रु आप जानते हैं नाटक विधा की रचना है और जयशंकर प्रसाद इसके लेखक हैं अजात शत्रु के। अनामदास का पोथा, अनामदास का पोथा क्या है? ये एक उपन्यास है और इस उपन्यास के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। कितने लोगों ने भाई शेयर किया है जरा हमको बता दें तो हम भी जान लें कि भाई हाँ आपने शेयर किया है, है ना। शेयर कर दो भाई, बहुत अच्छी बात है। आप लगे रहिए, हम भी लगे। अपनी कहानी जब अपनी ही है तो आत्मकथा है, और आत्मकथा है पांडे वेचन शर्मा उग्र की। फिर बात कर लेते हैं अशोक के फूल। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है। अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर का निबंध है। अर्धनारीश्वर में ईश्वर है तो दिनकर में दिनकर है, कर अर, अर लगा है दोनों में प्रत्यय। अंधायुग गीति नाट्य है या फिर यूं कहें कि काव्य नाटक है धर्मवीर भारती का। क्या है? अंधायुग धर्मवीर भारती का है। बहुत ही प्रसिद्ध काव्य नाटक है या प्रसिद्ध गीति नाट्य है अंधायुग। आखिरी चट्टान तक यात्रा वृत्तांत है मोहन राकेश का। आखिरी चट्टान तक किसका है? मोहन राकेश का है। आधे अधूरे नाटक है मोहन राकेश का। आधे अधूरे किसका है? मोहन राकेश का। आखिरी चट्टान तक मोहन राकेश। आवारा मसीहा ये बहुत पूछी जाती है। कितनी पूछी जाती है? बहुत पूछी जाती है। और ये हाई स्कूल के लिए रामबाण साबित हो रही, बहुत बार पूछी जाती है। आवारा मसीहा जीवनी है और ये विष्णु प्रभाकर की है। अगर आपसे पूछ ले किसका जीवन किसके जीवन पर आधारित है तो शरत चंद्र के जीवन पर आधारित है आवारा मसीहा, ये जीवनी है। ठीक, आषाढ़ का एक दिन कालिदास का इसमें वर्णन होता है और ये आषाढ़ का एक दिन नाटक है जो कि मोहन राकेश का है, ग्रेजुएशन में चलता है। आस्था के चरण डॉक्टर नगेंद्र का लिखा हुआ निबंध है। आस्था के चरण किसका निबंध है? ये एक निबंध है डॉक्टर नगेंद्र का। आया हुआ सवाल, एक बूंद सहसा उछली यात्रा वृत्तांत है। ध्यान दीजिएगा, एक बूंद सहसा उछली यात्रा वृत्तांत है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का, यानी एक बूंद सहसा उछली अज्ञेय, ऐसे याद रखिएगा, एक बूंद सहसा सहसा उछली यात्रा करने के लिए अज्ञेय।
कलम का सिपाही नजर आ रहा है, मुझे जीवनी है नजर आ रहा है। कलम कलम का सिपाही हाई स्कूल के लिए रामबाण है, लेकिन आपके लिए भी कुछ कम नहीं है। बहत्तरों बार ये पूछा गया सवाल है। अमृत राय कलम के सिपाही के लेखक हैं और ये जीवनी है, मुंशी प्रेमचंद की जीवनी है। जैसे आवारा मसीहा शरद चंद की है, उसी तरह मुंशी प्रेमचंद की जीवनी है। क्या? कलम का सिपाही अमृत राय यानी मुंशी प्रेमचंद के पुत्र धनपत राय नाम था मुंशी प्रेमचंद जी का, तो उनके पुत्र अमृत राय जो हैं वही लेखक हैं जीवनी कलम का सिपाही के। लेखक पूछे तो अमृत राय, और किसके जीवन पर है तो मुंशी प्रेमचंद के। कल कल्प वृक्ष की अगर हम बात करें तो एक निबंध है डॉक्टर वासुदेव चरण अग्रवाल का, और पहला चैप्टर है डॉक्टर वासुदेव चरण अग्रवाल का राष्ट्र का स्वरूप। <clears throat> कर्म भूमि उपन्यास कौन नहीं जानता है, प्रेमचंद की है। क्या भूलूं क्या याद करूं रे क्या भूलूं, आत्मकथा है। मैंने कल डाउट क्लास में बड़ा क्लियर किया था। क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर फिर, बसेरे से दूर, दस द्वार से सोपान तक, ये चार भागों में प्रकाशित हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। क्या भूलूं क्या याद करूं, अगणित उन्मादों के क्षण हैं, अगणित अवसादों के क्षण। कायाकल्प जो है ये उपन्यास है मुंशी प्रेमचंद का। कायाकल्प उपन्यास मुंशी प्रेमचंद का है। इस कायाकल्प उपन्यास में परलोक की कथा वर्णित है, ध्यान रखिएगा। कालिदास की निरंकुशता आलोचना विधा की रचना है और इस आलोचना के लेखक महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं। कुटज एक निबंध है। कुटज हम लोगों ने पढ़ा। कुट का मतलब होता पर्वत, जा माने उत्पन्न। पर्वतीय पौधे के बारे में विशेषताएं बताई गई हैं, उसके माध्यम से समाज के बारे में भी। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कुटज निबंध है। जैसे आपने अशोक के फूल पढ़ा, ऐसे कुटज पढ़िए। क्षण बोले कण मुस्काए एक निबंध है कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का। क्षण बोले कण मुस्काए कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का निबंध है। गबन आप जानते हैं उपन्यास है प्रेमचंद का। गबन गोदान जो भूल जाए तो व्यर्थ है हिंदी पढ़ना। गद्य कुसुमावली की अगर बात करें तो ये भी एक निबंध है, ठीक है, श्याम सुंदर दास का। इसकी आप ट्रिक याद कर लो, गनिशा, गद्य कुसुमावली निबंध श्याम सुंदर दास।
गेहूं बनाम गुलाब, गेहूं वर्सेस गुलाब, गेहूं बनाम गुलाब रामवृक्ष बेनीपुरी का एक निबंध है। और गोबर गणेश, गोबर गणेश उपन्यास, बड़े ध्यान से सुनिएगा, आया हुआ सवाल है। गोबर गणेश क्या है? उपन्यास है, रमेश चंद्र शाह का लिखा गया गोबर गणेश उपन्यास है। ठीक है। गोस्वामी तुलसीदास ये एक आलोचना विधा की रचना है, डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने गोस्वामी तुलसीदास लिखा है। गोरा बादल की कथा कल कुछ लोग पूछ रहे थे कि ये किस विधा की है, तो गोरा बादल की कथा हमने बताया था कि कहानी विधा की है, कथा है। ठीक है, तो गोरा बादल की जो कथा है वो आख्यायिका है। आख्यायिका मीन्स होती है कहानी ही होती है। जटमल ने लिखा है, आप जानते हैं। गोदान कौन नहीं जानता उपन्यास मुंशी प्रेमचंद की है। गुंडा कहानी कल की सेशन में हमने शेयर किया था आपसे, गुंडा, मधुआ और चीफ की दावत भीष्म साहनी की है। एक चीफ की दावत कहानी है, चीफ की दावत, और ये किसकी है? ये भीष्म साहनी की है। ठीक है, भीष्म साहनी की है। और जयशंकर प्रसाद के हमने बताया था मधुआ है, गुंडा है, आंधी, इंद्रजाल, आकाशदीप, ये सब कहानियां हैं जयशंकर प्रसाद की। चीफ की दावत भीष्म साहनी। गुनाहों के देवता उपन्यास है धर्मवीर भारती का। गुनाहों के देवता क्या है? उपन्यास है धर्मवीर भारती का। याद रखिएगा, एग्जाम के दिन तक हम आपके साथ हैं और आप हमारे साथ बने रहिए। जितना हो सके आप लोगों को जोड़िए, और गुजारिश यही है कि आप अच्छे अंकों के साथ जब भी लगे आपको कि हाँ मुझे इस चैनल, इस शिक्षक से फायदा हुआ है, तो एक बार कुछ मत करना, अपने किसी छोटे भाई को, अपने किसी छोटी बहन को, अपने किसी छोटे को, अपने किसी जूनियर को, आपसे जो नीचे क्लास में उसको एक बार रिकमेंड कर देना कि एक AruneshSir हैं। भले AruneshSir मत कहना, अरुणेश कह देना, अरुणेशवा कह देना, जो भी मर्जी आए वो कह देना। इज्जत से या बेइज्जती से कैसे भी नाम लेके बता देना कि Gyansindhu coaching classes है, मुझे फायदा मिला, तुम भी ले लो। बस यही आभार व्यक्त करूंगा मैं और आगे बढ़ता हूं। <clears throat> गुनाहों के देवता उपन्यास धर्मवीर भारती, निशुल्क सारी चीजें हैं, सारी क्लासेस निशुल्क हैं। बस अगर आप बुक लेते हैं हमारी या नोट्स लेते हैं तो वो भी पेड है, वो भी मुझे कोई प्रॉफिट नहीं है। मेरे विदाउट प्रॉफिट, विदाउट प्रॉफिट की मैं बुक प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। बस, और कभी पेड क्लासेस की आपसे कुछ पैसा मुझे मिल जाए, लाभ मिल जाए, मुझे मुझे ये सोच ही नहीं है, मैंने सोचा ही नहीं। बस ढेर सारे बच्चों की मांग पर बस पुस्तक निर्माण हुआ है और कुछ नहीं। <clears throat> घुमक्कड़ शास्त्र यात्रा वृत्तांत है राहुल सांकृत्यायन का, गुनाहों का देवता उपन्यास है धर्मवीर भारती का। याद रखिएगा, चंद्रगुप्त नाटक पूछा जाए तो ये नाटक तो है, और किसका है? जयशंकर प्रसाद का है। चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, हमने कई बार आपसे चर्चा की, कल ट्रिक भी बताई थी आपको। अगर आप रेगुलर नहीं बने रहते हैं भाई, आप स्कूल का वर्क करते हैं, मैं जानता हूं आप पे प्रेशर है, स्कूल में भी आपको वर्कलोड बहुत रहता है कि मुझे आज बताया सर ने इतना याद करना, एग्जाम में काम आएगा, ये जरूर रिवीजन कर लो ये, लेकिन हमेशा आप थोड़ा सा समय निकालें हमारे लिए। अभी तो खैर बोर्ड को मेरा टारगेट है, तो अभी तो बोर्ड बिल्कुल आप समझ ही रहे हैं। चंद्रावली क्या है? नाटक है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। चिंतामणि क्या है? निबंध है आचार्य शुक्ल का। चिंतामणि कितने भागों में है याद रखना, दो भाग चिंतामणि के हैं, दो भाग चिंतामणि के हैं। चिता के फूल, ये चिंता नहीं है, चिता के फूल, चिता के फूल जो कहानी है राम वृक्ष बेनीपुरी की है। चित्रलेखा हमने पहले बताया था, भगवती चरण उपन्यास, भगवती चरण वर्मा की उपन्यास है। चित्रलेखा कभी मौका मिले तो इसका सारांश भी पढ़िएगा जरूर। खैर एग्जाम के प्रेशर के बाद आप इसको आराम से पढ़िएगा कि कुछ साहित्य का भी मैं आस्वादन करूं, तो चित्रलेखा जरूर पढ़िएगा। इसमें पाप और पुण्य का विश्लेषण किया गया है कि आपकी दृष्टि में जो चीज पाप है, किसी और की दृष्टि में वही चीज पुण्य है। किसी और की दृष्टि में कोई चीज पुण्य है तो किसी और की दृष्टि में वही चीज पाप है। तो इसमें भगवती चरण वर्मा जी ने अंत में स्पष्ट कर दिया है कि संसार में पाप एंड पुण्य कुछ नहीं है, बस मनुष्य की सोच है। लेकिन ऐसा नहीं है, पाप पुण्य तो है भाई साहब। चित्रलेखा और इस उपन्यास की भाषा भी सही है और इस उपन्यास में सही बताया भी गया है कि एक नजरिए से किसी चीज के लिए दो व्यक्तियों को ये नियुक्त करते हैं, एक को राजमहल में शिफ्ट कराते हैं और दूसरे को बाबा के यानी साधु संत के साथ। दोनों चेलों को, एक बड़े बाबा होते हैं तो दोनों चेलों को दो जगह शिफ्ट करते हैं, फिर देखते हैं कि परिणाम क्या निकलेगा। तो बाद में यही विश्लेषण होता है कि आपके नजरिए से जो चीज सही है, किसी और के नजरिए से वही चीज गलत भी हो सकती है विचार से। ठीक है। चिदविलास बहुत पूछा जाता है, कक्षा 11 में तो छाया हुआ प्रश्न है, इंटर में भी कई बार पूछा गया। चिदविलास निबंध है डॉक्टर संपूर्णानंद का। चीन की राज्य क्रांति इतिहास है डॉक्टर संपूर्णानंद का। पूरी की पूरी महामैराथन समझ लो चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है।
चौरासी वैष्णवन की वार्ता ब्रजभाषा गद्य है, गोकुलनाथ का है। जंजीरें और दीवारें संस्मरण है राम वृक्ष बेनीपुरी का। कहीं भी कहीं भी मिस्टेक आपको लग रही हो, कहीं भी डाउट लग रहा हो, तो वो एक बार आपको बिल्कुल कंफर्म है कि हाँ इसमें डाउट है कि सर ने हो सकता गलत बताया हो, तो डाउट के लिए आप हमेशा हमारे व्हाट्सएप पे चैट करिए। लेकिन चैट करने के बाद ये मत सोचिए कि मुझे तुरंत जवाब मिलेगा। चैट का जवाब आधे घंटे, एक घंटे, दो घंटे, चार घंटे या चौबीस घंटे लग सकते हैं, क्योंकि चैट बहुत हजारों की संख्या में होते हैं, लेकिन सारे चैट पढ़े जाते हैं, ऐसा नहीं है कि पढ़ करके छोड़ दिया जाए। अगर मुझे लगता है कि वो पढ़ा गया चैट और मुझे लगता है कि इसका रिस्पॉन्स नहीं देना चाहिए तो मैं नहीं देता हूं। तो आप चैट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मत करिएगा, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आप, लेकिन आप अगर व्हाट्सएप पे कर दें यही चैट, अबाउट सेक्शन में व्हाट्सएप नंबर है, वो अगर आपको किसी भी चीज में डाउट है, अगर आपको लगता है कि मैं यहां पे गलत ही बता रहा हूं, लेकिन गूगल का प्रूफ मत देना। गूगल का प्रूफ मैं नहीं मानता हूं, हां मानता हूं, मानने वाला होता है तो मानता हूं। गूगल कई बार बहुत सारी चीजें गड़बड़ भी देता है, तो आप गूगल की मत माने, थोड़ा सा शिक्षक से भी सलाह लें और पुस्तकों की सहायता लें, तो चीजें डाउट जो होते हैं वो क्लियर हो जाते हैं। ठीक है, वैसे भी डाउट सेशन हम लेते रहते हैं समय समय पर। जयसंधि कहानी जो है ये जैनेन्द्र कुमार की है। <clears throat> जा से जैनेन्द्र, जा से जयसंधि, और ये है क्या कहानी है। ठीक है, जैसे उनके दिन फिरे हरिशंकर परसाई। ठीक, ठलुआ क्लब निबंध है बाबू गुलाब राय का। तुम चंदन हम पानी, ये निबंध है डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र जी का। ठीक, तुम चंदन हम पानी विद्यानिवास मिश्र का है, बहुत पूछा गया है। त्यागपत्र जो है वो उपन्यास है जैनेन्द्र कुमार की, मोस्ट इंपार्टेंट है, बहुत बार पूछी गई है। त्रिशंकु जो है वो अज्ञेय का निबंध है। त्रिशंकु क्या है? अज्ञेय का निबंध है। दिल्ली दरबार दर्पण, दीदद दी दादा, या फिर कह सकते हैं ट्रिपल डी, दिल्ली दरबार दर्पण निबंध है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। दीपदान एकांकी डॉक्टर राम कुमार वर्मा की है कि पन्नाधाय हाड़ा रानी का ये बलिदानी देश, कुर्बानी में कलेजा दुख ने न पाएगा। ये पन्नाधाय की कहानी दीपदान, आप सभी ने इसको अपने परफॉर्म किया होगा अपने स्कूल्स में या फिर परफॉर्मेंस देखी होगी। दूध के दांत नाटक है मोहन राकेश का, याद रखिएगा। <clears throat> ध्रुव स्वामी मोहन राकेश की आ, मोहन ध्रुव स्वामी, सॉरी यहां पर गलत है, ध्रुव स्वामी जयशंकर प्रसाद की रचना है। किसकी है? जयशंकर प्रसाद की है ध्रुव स्वामी रचना। नहुष नाटक जो है, नहुष नाटक किसका है? गोपाल चंद्र गिरधर दास का है। सौभाग्य से गोपाल चंद्र गिरधर दास जी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के पिताश्री थे। और नासिकेतोपाख्यान खड़ी बोली गद्य में है, ठीक है, खड़ी बोली गद्य की रचना है, सदल मिश्र इसके लेखक हैं। और एक प्रकार से यम नचिकेता की कहानी कठोपनिषद पर आधारित है। निराला की साहित्य साधना मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछी गई। निराला की साहित्य साधना डॉक्टर रामविलास शर्मा की रचना है। नील देवी नाटक है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। नीली रोशनी की बाहें उपन्यास है मोहन राकेश का, ठीक, नीली रोशनी की बाहें मोहन राकेश। पतितों के देश में उपन्यास राम वृक्ष बेनीपुरी। पतितों के देश में उपन्यास राम वृक्ष बेनीपुरी का है। पथ के साथ ही संस्मरण विधा की रचना है, याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है। संस्मरण महादेवी वर्मा का है। और यह भी महादेवी वर्मा के बारे में अक्सर यह कहा जाता है कि किसके गद्य में करुण या विरह, करुण संवेदना की प्रधानता है, किसके गद्य में विरह की प्रधानता है या करुण संवेदना की प्रधानता है, तो वो महादेवी वर्मा के गद्य में है। परीक्षा गुरु हिंदी का प्रथम उपन्यास, ये क्या है? ये प्रथम उपन्यास हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास है, इसको मौलिक कहा जाता है। मौलिक मतलब मूल उपन्यास, यानी इसका कहीं से भी नकल नहीं की गई, मूल रचना इनकी थी। लाला श्रीनिवास दास, पाप और प्रकाश, ये अनुवाद था जैनेन्द्र कुमार का, ठीक है। पुनर्नवा अनामदास का पोथा, मैंने कहा बाण भट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी की उपन्यास है। पूर्वोदय निबंध जैनेन्द्र कुमार का है। पृथ्वी पुत्र निबंध वासुदेव शरण अग्रवाल का है। और प्रवाल एक गद्य काव्य है जो राय कृष्णदास का है। प्रवाल क्या है? गद्य काव्य है राय कृष्णदास का। प्रस्तुत प्रश्न जड़ की बात निबंध है जैनेन्द्र कुमार का। प्रेम सागर लल्लू लाल की रचना है, खड़ी बोली गद्य की रचना है। पैरों में पंख बांधकर यात्रा वृत्तांत है राम वृक्ष बेनीपुरी का। <clears throat> बकलम खुद आता है, और बकलम खुद क्या है? बकलम खुद जो है वो निबंध है मोहन राकेश का। बाजे पायलिया के घुंघरू निबंध है कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का। बाण भट्ट की आत्मकथा उपन्यास है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का। और बिखरे फूल निबंध है रघुबीर सिंह का। ठीक, <clears throat> बिखरे मोती और उन्मादिनी सुभद्रा कुमारी चौहान की काव्य रचनाएं हैं। बिखरे फूल निबंध रघुवीर सिंह का है। और और रेती के फूल, रेती के फूल ये दिनकर की रचना है। ठीक है, ये दिनकर की रचना है, याद रखिएगा। और बहुत पूछी जाती है बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास विधा की रचना है। बूंद और समुद्र अमृतलाल नागर का लिखा हुआ उपन्यास है। भारत की एकता निबंध डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का है। भारत जननी नाटक है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। भारत जननी किसका है? विद्या सुंदर किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। भारत दुर्दशा भी नाटक भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। फिर है भाषा रहस्य, ये भाषा विज्ञान संबंधी रचना है, डॉक्टर श्याम सुंदर दास की है भाषा रहस्य। भाषा योग वशिष्ठ खड़ी बोली गद्य की रचना है, राम प्रसाद निरंजनी इसके लेखक हैं। भूत के पांव पीछे निबंध है हरिशंकर परसाई का। महके आंगन चहके द्वार, आओ कन्हैया लाल कुमार। महके आंगन चहके द्वार निबंध है कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का। और माटी की मूर्तें रेखा चित्र है राम वृक्ष बेनीपुरी का। माटी की मूर्ति रेखा चित्र किसका है? राम वृक्ष बेनीपुरी का है। याद रखिएगा, अगर माटी की मूर्तें याद न रहा तो गड़बड़ है। माटी हो गई सोना, ये भी रेखा चित्र है कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का। और माटी की मूर्तें राम वृक्ष बेनीपुरी। मेरा परिवार रेखा चित्र है, नहीं ये मेरा परिवार तो अभी हमने आपको बताया था, ये <clears throat> संस्मरण है, ठीक है, संस्मरण है। और कह सकते हैं संस्मरणात्, इसको हम ये कह सकते हैं दोनों में के अंतर्गत रखा जाता है, इसको हम संस्मरणात्मक रेखा चित्र कह सकते हैं, ठीक है, संस्मरणात्मक रेखा चित्र कह सकते हैं। कुल मिला के संस्मरण है, ठीक है। मेरा परिवार, मेरा परिवार क्या है? संस्मरण है, याद रखिए, नोट कर लीजिए। मेरा जीवन प्रवाह आत्मकथा वियोगी हरि की है।
मेरी आत्मकथा, अब देखो मेरी आत्मकथा आत्मकथा विधा की रचना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। मेरी असफलताएं आत्मकथा है बाबू गुलाब राय की। और मेरी आत्मकहानी आत्मकथा है डॉक्टर श्याम सुंदर दास की। बातें समझिएगा, मेरी आत्मकथा आत्मकथा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, मेरी आत्मकहानी आत्मकथा है डॉक्टर श्याम सुंदर दास की, और मेरी असफलताएं बाबू गुलाब राय। मेरी जीवन यात्रा राहुल सांकृत्यायन की आत्मकथा है। मेरे राम का मुकुट भीज रहा है निबंध है डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र जी का। तुम चंदन हम पानी विद्यानिवास मिश्र, और मेरे राम का मुकुट भीज रहा है <coughs> विद्यानिवास मिश्र। यात्रा के पन्ने यात्रा वृत्तांत है राहुल सांकृत्यायन का। रत्नावली नाटक भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का नाटक है। रसज्ञ रंजन निबंध है महावीर प्रसाद द्विवेदी का। रसज्ञ महा, ऐसे याद करिएगा, रसज्ञ महानिबंध, ठीक है। रस मीमांसा आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना विधा की रचना है। रूपक रहस्य मैंने आपको बताया, आलोचना डॉक्टर श्याम सुंदर दास की है। लहरों के राजहंस नाटक है मोहन राकेश का। लिखी कागद कोरे निबंध है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का। सन्नाटा लेख है अज्ञेय का। वंदे वाणी विनायको, वंदे वाणी विनायको ऐसे होता है, वंदे वाणी विनायको, ठीक है, वंदे वाणी विनायको। वाता, ये ये रामवृक्ष बेनीपुरी का निबंध है। वातायन कहानी है जैनेन्द्र कुमार की। फांसी, ठीक है, फांसी, खेल, पाजेब, ठीक है, फांसी, खेल, पाजेब, वातायन, ये किसकी है? जैनेन्द्र कुमार की। <clears throat> विचार और अनुभूति आलोचना डॉक्टर नगेंद्र की है। विचार और वितर्क निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, ठीक है। विचार और वितर्क निबंध किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। महामैराथन महारिवीजन का जो समय है तो समय कोई नहीं होता है। महामैराथन महारिवीजन में तो दिन रात क्लासेस चलती हैं, उसका कोई समय नहीं। बस ये है आप जुड़े रहिए, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, इसे तो कहते हैं टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, ताकि मेन इंपॉर्टेंट रचनाएं, इंपॉर्टेंट चीजें, इंपॉर्टेंट गद्यांश, पद्यांश, जीवन परिचय वगैरह वगैरह जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में काम आने वाला मिलता रहेगा। टेलीग्राम अबाउट सेक्शन में है लिंक, ठीक है। वहां पर आपको अगर व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन करना है, सिंपल सी बात, व्हाट्सएप सब चलाते हैं, व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन करना है, आप व्हाट्सएप पे अबाउट सेक्शन में दिए गए नंबर पे कहिए सर मुझे व्हाट्सएप लिंक दे दीजिए चैनल की, मैं दे दूंगा, है ना। तो ये सब जरूरी है आपको जुड़ना, ताकि आपकी महामैराथन महारिवीजन कोई छूटे ही नहीं, ताकि आपके 95 प्लस का टारगेट पूरा हो जाए। विचार विमर्श आलोचना महावीर प्रसाद द्विवेदी की है, विचार और वितर्क निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती नाटक किसका है? वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती नाटक भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। वोल्गा से गंगा कहानी राहुल सांकृत्यायन की है और श्रृंखला की कणियां रेखा चित्र महादेवी वर्मा का है। कौन नहीं जानता बताइए। शेखर एक जीवनी उपन्यास है, क्या है? शेखर एक जीवनी उपन्यास है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का लिखा जीवनी है, लेकिन है उपन्यास, याद रखिएगा। श्रृंगार रस मंडन, याद रखिए श्रृंगार रस मंडन जो है शुरुआत में ही बताया था, ब्रजभाषा गद्य की रचना है, विट्ठलनाथ की है। शेष स्मृतियां निबंध है रघुवीर सिंह का। पहले हमने आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट बता दिया, पुराने समय में आई हुई, लेकिन ये बताया था, विधा नहीं बताई थी, तो यहां पर इन्वॉल्व है। सदाचार का ताबीज, अब सदाचार का ताबीज जो है वो क्या है? हरिशंकर परसाई का जो है वो क्या है? निबंध है। संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर का निबंध संगा निबंध है। सप्तदीप निबंध जो है वो रघुवीर सिंह का है। सप्तदीप किसका है? निबंध रघुवीर सिंह का है। साधना गद्य काव्य है राय कृष्ण दास का, गद्य गीत भी इसको कहते हैं, ठीक है। साहित्य सहचर आलोचना है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की, और साहित्य सीकर आलोचना है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की। साहित्य सहचर, साहित्य सहचर हजारी प्रसाद द्विवेदी, साहित्य सीकर महावीर प्रसाद द्विवेदी, याद रखो। साहित्यालोचन आलोचना है डॉक्टर श्याम सुंदर दास की, सिंहावलोकन आत्मकथा है यशपाल की। अब यहां देखो साहित्यालोचन, साहित्यालोचन क्या है? आलोचना है। साहित्यावलोकन अगर ये आ जाए, साहित्यावलोकन, तो ये रचना जो है डॉक्टर विनय मोहन शर्मा की है। किसकी है? विनय मोहन शर्मा की है साहित्यावलोकन। थोड़ा सा फर्क है, साहित्यालोचन डॉक्टर श्याम सुंदर दास, साहित्यावलोकन डॉक्टर विनय मोहन शर्मा। सिंहावलोकन का आत्मकथा यशपाल, यशपाल की है। सुखदा, सुखदा, क्षणदा तो महादेवी वर्मा की है। अगर यहां पर कह दे क्षणदा, ठीक है, क्षणदा, वैसे क्षणदा मीन्स होती है रात, क्षणदा महादेवी वर्मा, ठीक है। और अगर कह दे कि सुखदा, सुखदा ये जो है उपन्यास जैनेन्द्र कुमार का है। सुख सागर खड़ी बोली गद्य की रचना है, मुंशी सदा सुखलाल ने लिखा है। सुनीता उपन्यास जैनेन्द्र कुमार का है। परख सुनीता त्याग पत्र, इसकी एक ट्रिक मैं दे रहा हूं, याद कर लीजिएगा कि एक ट्रिक क्या है, पसुत्या, पसुत्या जैनेन्द्र, पसुत्या जैनेन्द्र याद रखिएगा। यानी परख उपन्यास है, सुनीता है और त्याग पत्र है, ठीक है। परख सुनीता त्यागपत्र ये उपन्यास है जैनेन्द्र कुमार के। सूरज का सातवां घोड़ा उपन्यास है डॉक्टर धर्मवीर भारती का। सेवा सदन उपन्यास है मुंशी प्रेमचंद का, जो कि सब जानते हैं। और स्कंदगुप्त नाटक है जयशंकर प्रसाद का, सब जानते हैं। स्मृति की रेखाएं रेखा चित्र महादेवी वर्मा का, ये संस्मरणात्मक रेखा चित्र है, ठीक है, संस्मरणात्मक रेखा चित्र। इनको दोनों श्रेणियों में रखा जा सकता है। बहुत जगह आपको संस्मरण मिलेगा, बहुत जगह पुस्तकों में आपको रेखा चित्र मिलेगा। तो कुल मिला के ये टू इन वन है, संस्मरणात्मक रेखा चित्र है, तो भ्रमित मत होइएगा। हठी हम्मीर नाटक प्रताप प्रताप नारायण मिश्र का है। रोते हैं हंसते हैं कहानी हरिशंकर परसाई की है, शुरुआत में हमने आपको बताई थी। और हिंदी भाषा और साहित्य आलोचना है डॉक्टर श्याम सुंदर दास की। हिंदी साहित्य का इतिहास, इतिहास ग्रंथ किसी से छिपा नहीं है, रामचंद्र शुक्ल का है। और हिंदी साहित्य की भूमिका आलोचना आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की है। एक सौ उनतीस रचनाएं ये और लगभग 20-25 रचनाएं ऊपर। तो अब काव्य रचनाओं की तरफ चलते हैं और इधर आप लेखक देखेंगे तो लेखक जितने हैं उनकी रचनाएं एक साथ हमने कर दी हैं। इसमें क्या है कि बार बार इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, एक बार में समझ में आ जाएगा। <clears throat> Sujan सागर एक बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है जो कि कई बार पूछी गई है। सुजान सागर घनानंद की रचना है। अति सुधो स्नेह को मार्ग है, जहाने कुसयानप बाक नहीं। ठीक है, तो ये जो घनानंद थे, घनानंद जी सवैया कवित्व वगैरह लिखते थे। तो घनानंद का ये जो सुजान सागर है बहुत प्रसिद्ध है।
हुंकार आप जानते हैं रामधारी सिंह दिनकर, ये दिनकर मतलब रामधारी सिंह दिनकर। हुंकार कुरुक्षेत्र, हुंकार कुरुक्षेत्र। उर्वशी रश्मिरथी रसवंती, उर्वशी रश्मिरथी और रसवंती। और सामधेनी, ये किसकी रचनाएं हैं? हुंकार, कुरुक्षेत्र, उर्वशी, रश्मिरथी, रसवंती और सामधेनी रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएं हैं। कंठस्थ कर लीजिएगा। उर्वशी, कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर की हैं, हुंकार, रश्मिरथी, रसवंती रामधारी सिंह दिनकर की काव्य रचनाएं हैं। बढ़ते हैं आगे। परशुराम की प्रतीक्षा, परशुराम की प्रतीक्षा बहुत ही मशहूर आपकी आ, क्या है, रचना है। जैसे उर्वशी बहुत मशहूर है, तो उसी तरह परशुराम की प्रतीक्षा भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा पूछी गई रचना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट जहां जहां बताते जाएं, इंपॉर्टेंट अगर आपके पास बुक है तो उसमें लगा लो, नहीं तो ये पीडीएफ आपको जब मिलेगी तो उसमें लगा लेना। सीपी और शंख, ये भी रचना जो है जितनी यहां पर प्रमुख हैं वो पूछी गई रचनाएं हैं। सीपी और शंख, और एक रचना है बापू। अगर आपसे पूछ ले बापू के प्रति, तो अगर बापू के प्रति पूछ ले तो ये जो है पंत की है, ठीक है, ये पंत की है, लेकिन बापू पूछ रहा है केवल, तो बापू जब कह रहा है तो बापू यानी कि दिनकर की है। धूप छाह रचना ये भी रामधारी सिंह दिनकर की है, ठीक है। अब धूप छाह है तो भाई धूप छाह है तो धूप और धुआं है, धूप छाह है तो धूप और धुआं है, धूप छाह धूप और धुआं, तो ये दोनों जो हैं रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएं हैं। प्रणभंग भी रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। प्रणभंग भी है, धूप और धुआं, धूप छाह, धूप छाह, धूप और धुआं, प्रणभंग रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएं हैं, बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। तो बापू दिनकर की है, सीपी और शंख दिनकर की है, परशुराम की प्रतीक्षा रामधारी सिंह दिनकर की है। दिनकर की रचनाओं को याद करने की ट्रिक ऑलरेडी हम दिनकर जी के साहित्यिक परिचय में पढ़ाते वक्त हम लिखा चुके हैं आपको। बहुत अच्छी ट्रिक है, तो आप साहित्यिक परिचय दिनकर जी का खासा इंपॉर्टेंट भी है, तो आप जाकर के उसे देख भी सकते हैं। और अगर वो ट्रिक याद हो गई तो कभी भी रामधारी सिंह दिनकर की कोई रचना भूलेंगे नहीं आप, ठीक है, नहीं भूलेंगे। रश्मि उर्वशी ने किया परशुराम का वेट, ऐसे करके है, मुझे एक लाइन भूल रही है, तो आप साहित्यिक परिचय पढ़ सकते हैं। अब बात आती है परिमल। परिमल निराला की रचना भी है और परिमल लेखकों की एक संस्था भी थी, लेकिन जो निराला है उनकी रचना भी परिमल है। गीतिका भी निराला की है। निराला बोले तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, कुकुरमुत्ता निराला की रचना है। कुकुरमुत्ता में कुकुरमुत्ता गुलाब से कहता है, अबे सुनबे गुलाब, मतूब पाई तूने खुशबू रंगो आप, खा खून चूसा खाद का तूने अशिष्ट, इतरा रहा है डाल पर कैपिटलिस्ट। तो यहां पर जो ये कविता है कुकुरमुत्ता निराला की, कुकुरमुत्ता में पूंजीवादियों के प्रति घृणा और शोषकों के प्रति शोषकों के प्रति घृणा और शोषितों के प्रति हमदर्दी है। कुकुरमुत्ता शो, शो, शोषित वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है और गुलाब शोषक पूंजीपतियों का प्रतिनिधित्व करता है। इस कविता में निराला का यहां पर प्रगतिवादी कविताएं हैं। <clears throat> अणिमा की बात अगर करें, अणिमा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, राम की शक्ति पूजा, राम की शक्ति पूजा एक लंबी कविता है, ध्यान दीजिएगा, राम की शक्ति पूजा एक लंबी कविता है निराला की, यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, और कई बार पूछी गई है, तो याद रखिएगा। अणिमा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, राम की शक्ति पूजा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अपरा, तो यहां पर छोटा आ से अणिमा और अपरा और अर्चना भी है, नए पत्ते भी है, तो छोटा आ से लगभग रचनाएं इनकी हैं। अनामिका, अपरा, अणिमा, अर्चना, ठीक है, सॉरी। सरोज स्मृति, सरोज स्मृति ये हिंदी का शोक गीत भी कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? इसको शोक गीत भी कहते हैं। निराला की रचना है, शोक गीत है। निराला ने सरोज, इनकी पुत्री का नाम था, जो 18 वर्ष की आयु की समाप्ति के बाद, विवाह के तुरंत बाद 19वां वर्ष लगते ही शायद विवाह नहीं हो पाया था, कुछ ऐसा था, मतलब तुरंत वो 19वें चरण में, 19वां वर्ष लगते ही वो खत्म हो जाती है, अर्थात निधन उसका हो जाता है। और इस पर निराला जी बड़े शोकमग्न हो जाते हैं। वैसे तो पत्नी की असामयिक मृत्यु हो जाने से निराला जी बहुत दुखी थे ही, इसके बाद एक विवाह करने को कहा इनकी सासू माँ ने, तो निराला जी वैसे ही दुखी थे, ऊपर से सरोज इनकी पुत्री का देहावसान हो गया, तो उसी की याद में इन्होंने ये शोक गीत लिखा, हिंदी का शायद पहला होगा जो सरोज स्मृति है। तुलसीदास भी एक लंबी कविता है निराला की, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। नए पत्ते निराला की है, आराधना निराला की है, जूही की कली निराला की है। अब जूही की कली, आराधना, नए पत्ते, तुलसीदास, सरोज स्मृति, अपरा, राम की शक्ति पूजा और अणिमा निराला की हैं।
फिर आती है हिल्लोल। हिल्लोल बहुत पूछी गई, शिव मंगल सिंह सुमन। हिल्लोल किसकी है? शिव मंगल सिंह सुमन की। जीवन के गान, हिल्लोल और जीवन के गान पर आंखें नहीं भरी, तीन रचनाएं बहुत इंपॉर्टेंट है शिव मंगल सिंह सुमन जी की। हिल्लोल, जीवन के गान, पर आंखें नहीं भरी, आंगन के पार द्वार, ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की रचना है। हरी घास पर क्षण भर, बावरा अहेरी, इंद्रधनुष रौंदे हुए ए, अरी ओ करुणा प्रभामय, सुनहले सैवाल, पहले मैं सन्नाटा बुनता हूं, हिरोशिमा। अब मैं आपको एक खास बात बता दूं, जो रचनाएं आपको इसमें याद हैं, नो टेंशन, आप उन पर ध्यान मत दीजिए क्योंकि वो याद हैं आपको। उन रचनाओं को आप पुनः लिखिए अपने रफ कॉपी पे जो नहीं याद हैं, ठीक है। इसके बाद उनको पूरा कंठस्थ कर लीजिए, फिर दोबारा जब आपको हम रिवीजन कराएंगे, जो भी अटक, जो भी प्रश्न आपसे अटके उसको ही कॉपी में लटकाओ, यानी कि लिखो। ना अटके तो कॉपी में, हमारे पास इतना वक्त अब नहीं रहा है कि हम ये सब चीजें करें। जो नहीं आपको यहां पर रचना आ रही, एक बार लिखिए, फटाफट रिवीजन कर लीजिए और एग्जाम दीजिए, ठीक है। हाँ, मैंने जो बताया ध्यान दीजिए कि लिखने का वक्त भाई किसे है, लेकिन वो रचनाएं जो इंपॉर्टेंट हैं और आपको याद नहीं है, फटाफट लिखिए रफ कार्य पे, जल्दी जल्दी लिखिए रफ पे और तुरंत याद करिए, एग्जाम दीजिए, काम खत्म, है ना। और मैं सबकी कमेंट पढ़ूंगा, लेकिन लास्ट में ही कमेंट पढ़ता हूं, चूंकि अब पढ़ाने के वक्त केवल अपनी बात, ठीक। आंगन के पार द्वार अज्ञेय, हरी घास पर क्षण भर। अब यहां पर कहानी बना सकते हो, आंगन के पार गए, हरी घास पर क्षण भर बैठे, तब तक इंद्रधनुष उग आया, फिर हमें प्रभामयी करुणा दिखी, सुनहरे सैवाल दिखे, फिर मैं सन्नाटे में बैठ गया और हिरोशिमा की याद आ गई। ऐसे आप करके कोई कहानी गढ़ के याद कर सकते हैं। इंद्रधनुष रौंदे हुए ये, अरी ओ करुणा प्रभामय, सुनहले सैवाल, पहले मैं सन्नाटा बुनता हूं और हिरोशिमा जैसी कविताएं अज्ञेय जी की हैं। यहां पर एक बहुत अच्छी कविता आई, बहुत अच्छी रचना आई है, इश्कनामा। ये घनानंद बोधा आलम जो रीति मुक्त कवि हैं उनकी रचना है इश्कनामा, खासा इंपॉर्टेंट है। साखी तो आप जानते हैं, साखी का जो तत्सम होता है वो साक्षी होता है। साक्षी का मतलब होता है गवाह। तो साखी आंखी ज्ञान की कबीर ने कहा, और बीजक कबीर की रचना है। चूंकि ये लगभग आउट ऑफ सिलेबस, लेकिन ये सब ऐसी रचनाएं हैं जो खासा इंपॉर्टेंट हैं और हमें और आपको पता होनी चाहिए। ये ऐसे व्यक्तित्व हैं।
मृगावती कुतुबन सूफी रचना है। रस रहस्य कुलपति मिश्र की रचना है, याद रखिए रस रहस्य कुलपति मिश्र। रामचंद्रिका, इसे हम छंदों का अजायब घर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? छंदों का अजायब घर भी कहते हैं, अजायब घर भी कहते हैं। कठिन काव्य का प्रेत केशव को कहते हैं। केशव को क्या कहते हैं? कठिन काव्य का प्रेत कहते हैं। तो यहां पर केशव का कठिन काव्य का प्रेत केशव को कहा जाता है। छंदों का अजायब घर रामचंद्रिका। तो रामचंद्रिका के लेखक केशवदास हैं। कवि प्रिया, रसिक प्रिया, नक्सिक, ठीक है। यहां पर रक राजवी, ऐसे हमने एक ट्रिक याद कर रही कर रही थी, यानी रसिक प्रिया, कवि प्रिया, रामचंद्रिका, जय मयंक जस चंद्रिका, नहीं नहीं आ, अभी जा से नहीं पता, अभी बता दें, विज्ञान गीता, ठीक है। तो रसिक प्रिया, कवि प्रिया, रामचंद्रिका और जय मयंक जस चंद्रिका, ऐसे करके है, अभी मैं देख रहा हूं, और विज्ञान गीता, ठीक है। नखशिक, ये भी केशवदास की है, ठीक। आगे बढ़ो, रतन बावनी, ठीक है। <coughs> जहांगीर, हाँ ठीक आया, जयचंद, हम जयचंद वो जस चंद्रिका नहीं, जहांगीर जस चंद्रिका जा से था, ठीक है, इसलिए तो अब यहां देखिएगा फिर से आप देखिए, रक ट्रिक याद कर लो, रक राज वी, ठीक है। अब देखिए रक राज भी होगा। <clears throat> रसिक प्रिया, कवि प्रिया, रामचंद्रिका, जहांगीर जसचंद्रिका, विज्ञान गीता और रतन बावनी, ठीक है, रतन बावनी। रसिक प्रिया, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, रामचंद्रिका, जहांगीर जसचंद्रिका और रतन बावनी विज्ञान गीता। तो रक रा जरवि, ऐसे याद कर लो ट्रिक तो ज्यादा अच्छा रहेगा। युग की गंगा केदारनाथ अग्रवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट, नींद के बादल केदारनाथ अग्रवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट। युग की गंगा, नींद के बादल केदारनाथ अग्रवाल बेहद इंपॉर्टेंट कृति है, ठीक है। लोक और आलोक केदारनाथ अग्रवाल, फूल नहीं रंग बोलते हैं केदारनाथ अग्रवाल। आग का आईना केदारनाथ अग्रवाल, पंख और पतवार केदारनाथ अग्रवाल। पंख और पतवार, आग का आईना, फूल नहीं रंग बोलते हैं, लोक और आलोक, नींद के बादल, युग की गंगा, केदारनाथ अग्रवाल। हे मेरी तुम, आ हा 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 हा, हे मेरी तुम, आ हे मेरी तुम केदारनाथ अग्रवाल, जय मयंक जस चंद्रिका मधुकर भट्ट की कृति है, यानी मधुकर कवि की है, और जहांगीर जस चंद्रिका केशवदास की है, हमने आपको बताया। रसराज मतिराम की है और ललित ललाम भी मतिराम की है। मतिराम सतसई तो मतिराम की है ही है, खासा याद करने की जरूरत नहीं है। तो रसराज, ललित ललाम, मतिराम, साहित्य सार मतिराम। पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी की है, अखरावट और आखिरी कलाम ये मलिक मोहम्मद जायसी की है। थोड़ा सा बता दें हम, पद्मावत में रानी नागमती और पद्मावती की कहानी है। अखरावट में कुरान के एक एक अक्षर को नहीं, मतलब वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर के क्या है कि संदेश दिया गया है। वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर के सिद्धांत निरूपण है और आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन है, मलिक मोहम्मद जायसी। अब आता है मोस्ट इंपार्टेंट निहार रस्म नीरजा सांधगीत। हमने आपको बताया था, याद कर लो, क्या याद कर लो, नीर नी सान दी, ठीक है। तो नी से निहार हो गया, नी से नीरजा हो गया, रा से रश्मि हो गया, सा से सांधगीत हो गया, दी से दीपशिखा हो गया, तो नीर नी सांदी, ठीक है। इसके बाद सप्तपर्णा और संधिनी, सप्तपर्णा और संधिनी, नीर निशांदी सस, नीर निशांदी सस, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है सस लगा लोगे तो सप्तपर्णा और संधिनी, या समसस लगा, संस लगा लो, नीर निशांदी संस, निहार रश्मि नीरजा सांदगी दीपशिखा संधिनी और सप्तपर्णा। आधुनिक कवि, ठीक है, आधुनिक कवि भी महादेवी वर्मा की काव्य रचना है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। नरसी जी का मायरा, अब ये नरसी जी का मायरा महादेवी सॉरी मीराबाई का है। गीत गोविंद की टीका, राग गोविंद और राग सोरठ, राग सोरठ भी इन्हीं की रचना है, मीराबाई की। नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद की टीका, राग सोरठ और राग गोविंद ये मीराबाई की हैं। और हिम तरंगिणी माखनलाल चतुर्वेदी, और हित तरंगिणी अगर पूछ ले, हित तरंगिणी, देखो हिम तरंगिणी और हित तरंगिणी दो अलग अलग हैं। ये आपकी हित तरंगिणी कृपाराम की है, किसकी है ये? कृपाराम की है हित तरंगिणी। वेणुलो गूंजे धरा माखनलाल चतुर्वेदी की है। हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, ये दो रचनाएं हिम हिम लगा है तो ये माखनलाल चतुर्वेदी की है। समर्पण युगचरण माता, ये किसकी है? माखनलाल चतुर्वेदी की है। समर्पण, युगचरण, माता, माखनलाल चतुर्वेदी। कनुप्रिया धर्मवीर भारती की है। कनुप्रिया किसकी है? धर्मवीर भारती की है। ठंडा लोहा धर्मवीर भारती, सात गीत वर्ष धर्मवीर भारती, अंधायुग धर्मवीर भारती। कनुप्रिया, ठंडा लोहा, सात गीत वर्ष, अंधायुग धर्मवीर भारती। ठंडा लोहा, कनुप्रिया, सात गीत वर्ष और अंधायुग किसकी है? बोलो धर्मवीर भारती की। मैं बोलता रहूं तो साथ में आप भी बोलते रहो, क्योंकि बोलने से होता है क्या याद। समझ गए आप? हाँ, कि ठंडा लोहा सात गीत वर्ष गा के चल दिया, अब नहीं सुनाएंगे। ठंडा लोहा सात गीत वर्ष गा के चल दिया, अंधा युग आएगा तो कनुप्रिया आएगी। है ना, ऐसे ऐसे लपेट देते हैं ना, लपेट दिया हमने, बात कोई कविता थोड़ी है। ठंडा लोहा चल दिया सात गीत वर्ष गा के, अंधा युग आएगा तो कनुप्रिया आएगी। धर्मवीर भारती की ये हैं रचनाएं बंधु, आप याद करेंगे तभी तो अंक आएंगे। ठीक है। साकेत मैथिली शरण गुप्त की रचना है जो कि आप जानते हैं। ठीक है, तो अगर हम इसकी ट्रिक बोल बता दें, भाषा जय, अब भाषा जय, ठीक है, रंज, भाषा जय रंज द्वा, अगर ये ट्रिक हम याद कर लें मैथिली ग्रुप शरण गुप्त की तो कैसी रहेगी? भा का मतलब भारत भारती, सा का मतलब साकेत, कहां गई भाई साहब? साकेत, ठीक है, भारत भारती, सा का मतलब साकेत, जा का मतलब है जयद्रथ वध, या का मतलब है यशोधरा, रम का मतलब है रंग में भंग, ये रम वो वाली मत समझना, जा का अच्छा रंज, अच्छा हाँ ये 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 जा, जा हटा सकते हो, जयद्रथ का जा से जयद्रथ वध होता है, तो भाषा जय द्वारम ऐसे याद कर लो, ज्यादा सही रहेगा, ये ट्रिक अच्छी रहेगी। भाषा जय द्वारम, भारत भारती, साकेत, जयद्रथ वध, यशोधरा, द्वापर, रंग में भंग। समझ में आया? समझ में आया? नहीं आया? मैथिली शरण गुप्त, साकेत, भारत भारती, यशोधरा, द्वापर, रंग में भंग, जयद्रथ वध, मैथिली शरण गुप्त। ठीक है, भाषा यद्वारंज, या भाषा जय द्वारम, भाषा जय द्वारम ट्रिक है। फिर पंचवटी, मैंने कल सुनाया था आपको ना कि पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्ण कुटीर बना। सिद्धराज मैथिली शरण गुप्त की रचना है, अनघ मैथिली शरण गुप्त की रचना है, चंद्रहास मैथिली शरण गुप्त का मैथिली शरण गुप्त की रचना है, शकुंतला भी काव्य रचना मैथिली शरण गुप्त की है, कुणाल गीत भी मैथिली शरण गुप्त के हैं, नहुष भी मैथिली शरण गुप्त की है। मुख्य रचनाओं की ट्रिक तो हमने बता दी, भाषा जय द्वारम, लेकिन ये जो रचनाएं हैं इनको और पढ़िएगा। पंचवटी, सिद्धराज, अनघ, चंद्रहास, तिलोत्तमा, शकुंतला, त्रिपदका और <coughs> कुणाल गीत, नहुष। ठीक है। पृथ्वी पुत्र, पृथ्वी पुत्र भाई साहब आप बोलोगे तो वासुदेव शरण अग्रवाल की है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की है। अरे भाई साहब वो निबंध है, अपने को यहां देखना है काव्य में, क्योंकि ये काव्य रचना मैथिली शरण गुप्त की है। धरती गाती है, धरती जो है ये त्रिलोचन शास्त्री की है, त्रिलोचन की है धरती। सतसई आप जानते हैं बस एक ही व्यक्ति है, एक ही नमूना हुए हैं, है ना। हाँ, ये इनके जैसा नमूना ना भूतो न भविष्यति, ऐसा विद्वान व्यक्ति न भूतो न भविष्यति कभी नहीं हुआ, कदाचित नहीं। प्रलय सृजन शिवमंगल सिंह सुमन की है, कीर्तिलता कीर्ति पताका विद्यापति की है, ठीक है। रेवंत गिरिरास विजय सिंह सूरी की है, हालांकि इंपॉर्टेंट है लेकिन ये आउट ऑफ सिलेबस कह सकते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट बहुत है। कविकुल कल्पतरु चिंतामणि की है, श्रृंगार मंजरी चिंतामणि की है। धूप के धान गिरिजा कुमार माथुर मोस्ट इंपॉर्टेंट, धूप के धान शिलापंख चमकीले गिरिजा कुमार माथुर, जो बंध नहीं सका गिरिजा कुमार माथुर, छाया मत छूना रे होगा दुख दूना रे, छाया मत छूना रे गिरिजा मत छूना रे, जो बंध नहीं सका गिरिजा कुमार माथुर, छाया मत छूना, गिरिजा कुमार माथुर की कविता है बहुत अच्छी, छाया मत छूना रे होगा दुख दूना रे, छाया मत छूना गिरिजा कुमार माथुर। भीतरी नदी की यात्रा गिरिजा कुमार माथुर, साक्षी रहे वर्तमान गिरिजा कुमार माथुर, पृथ्वी कल्प गिरिजा कुमार माथुर, पृथ्वी पुत्र नहीं है सर, पृथ्वी कल्प है। अंधे में अंधे में मत लगा के आना, पृथ्वी कल्प लिखा है या पुत्र लिखा ये पढ़ना, पृथ्वी पढ़ के नहीं लगाना है आपको, क्योंकि पृथ्वी पुत्र हमने बताया आपको काव्य रचना गुप्त जी की भी है, और पृथ्वी कल्प यहां पर लिखा है गिरिजा कुमार माथुर। मधुकलश हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला मधुबाला हरिवंश राय बच्चन, बुद्ध का नाचघर हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला हरिवंश राय बच्चन। अब मधुशाला पढ़ो तो मजा आता है। मधुशाला, मधुशाला, मधुकलश, मधुहाला, हाला बाला शाला, ठीक है, हाला बाला शाला हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला, मधुबाला, रसकलश हरिवंश राय बच्चन। हालावाद, एक इन्होंने वाद जो इनका चला वो हालावाद कहा गया, और हालावाद के प्रवर्तक किसे कहा गया? हरिवंश राय बच्चन को बहुत पूछा जाता है, ठीक है। बुद्ध का नाचघर, मधुबाला, हरिवंश राय बच्चन, ठीक है। निशा निमंत्रण एकांत संगीत, निशा निमंत्रण एकांत संगीत हरिवंश राय बच्चन। चार खेमे चौसठ खूंटे मिलन यामिनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चार खेमे चौसठ खूंटे मिलन यामिनी हरिवंश राय बच्चन। जयचंद प्रकाश भट्ट केदार, प्रेम फुलवारी भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रेम प्रलाप भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रेम माधुरी भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रेम प्रलाप प्रेम फुलवारी प्रेम माधुरी गाएंगे, प्रेम प्रलाप प्रेम फुलवारी प्रेम माधुरी गाएंगे, भारतेंदु जी आएंगे जब भारतेंदु जी आएंगे, प्रेम माधुरी प्रेम प्रलाप प्रेम फुलवारी गाएंगे जब भारतेंदु जी आएंगे। प्रेम तरंग प्रेमाश्रुवर्षण, प्रेम तरंग प्रेमाश्रुवर्षण, प्रेमाश्रु वर्षण, वर्षण है भाई साहब, प्रेम तरंग प्रेमाश्रु वर्षण प्रेम सरोवर। काव्य में अगर प्रेम लग जाए तो भारतेंदु जी का है, बस इतना समझिएगा, ठीक है। विजय वल्लरी भारतेंदु हरिश्चंद्र, बंदर सभा बकरी बिलाप भारतेंदु हरिश्चंद्र। गीत फरोश भवानी प्रसाद मिश्र का, मैं गीत बेचता हूं, मैं तरह तरह के गीत बेचता हूं, यह कविता है भवानी प्रसाद मिश्र की। चकित है दुख अंधेरी कविताएं, गीत फरोश चकित है दुख अंधेरी कविताएं भवानी प्रसाद मिश्र की हैं, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र की हैं। फिर देखिएगा, अभी पढ़ना है कायदे से, ठीक है। बुनी हुई रस्सी भवानी प्रसाद मिश्र की है, खुशबू के शिलालेख भवानी प्रसाद मिश्र, फसल और फूल भवानी प्रसाद मिश्र, अनाम तुम आते हो भवानी प्रसाद मिश्र, त्रिकाल संध्या भवानी प्रसाद मिश्र, कालजयी भवानी प्रसाद मिश्र। एक कालजयी और रचना है, वो दूसरे लोगों की है। बुनी हुई रस्सी, खुशबू के शिलालेख, फसल और फूल, अनाम तुम आते हो, त्रिकाल संध्या, कालजयी भवानी प्रसाद मिश्र। बहुत इंपॉर्टेंट है भवानी प्रसाद मिश्र, इन्हें जरूर आप पढ़िएगा, ठीक है।
त्रिकाल संध्या कालजयी, त्रिकाल संध्या कालजयी अनाम तुम आते हो, भवानी प्रसाद मिश्र। फसल और फूल भवानी प्रसाद मिश्र। शिवराज भूषण, शिवा बामनी और शिवा शौर्य, शिव लगा हो तो महाकवि भूषण की रचनाएं हैं। शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, शिवा शौर्य, ये सब महाकवि भूषण की रचनाएं हैं। एक बड़ा प्रश्न इनके बारे में आता है कि रीति काल में भी वीर रस की रचना करने वाले एकमात्र कवि थे, वो थे महाकवि भूषण। बढ़ते हैं आगे, छत्रसाल दशक भी भूषण का है, जगत विनोद पद्माकर का है, पद्माभरण भी पद्माकर का है, गंगा लहरी पद्माकर की। ये तीन रचनाएं बहुत अच्छी हैं, समझिएगा। जगत विनोद पद्माकर, पद्माभरण पद्माकर और गंगा लहरी पद्माकर, ऐसे रटिए आप। बरवे नायिका भेद रहीम का है, श्रृंगार सोरठा रहीम का है, मदनाष्टक। देखिए राग सोरठ मीराबाई का है, श्रृंगार सोरठा रहीम दास जी का है, मदनाष्टक रहीम का है और रहीम सतसई तो इनका है ही है। Kashmir Sushma most important Shridhar Pathak, Kashmir Sushma Shridhar Pathak, Vanashtak Shridhar Pathak आधुनिक कवि हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वनाष्टक कश्मीर सुषमा श्रीधर पाठक, एकांतवासी योगी दी हर्मिट, द हर्मिट, ये इसका इन्होंने पद्य अनुवाद किया था द हर्मिट का, ठीक है, श्रीधर पाठक ने द हर्मिट का ही किया था इन्होंने, डिजर्टेड विलेज का आ, किया था उजड़ ग्राम के नाम से, और द हर्मिट का एकांतवासी योगी के नाम से श्रीधर पाठक जी ने किया था अनुवाद। चित्ररेखा, चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा की है, चित्ररेखा डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है, ठीक है, चित्ररेखा है, ये चित्रलेखा नहीं है। उत्तरायण डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है, वीर हमीर रामकुमार वर्मा की रचना है। चित्तौड़ की चिंता, चित्तौड़ की चिंता डॉक्टर रामकुमार वर्मा की है। अभिशाप डॉक्टर रामकुमार वर्मा की काव्य रचना है। तो हम क्या कहेंगे, चित्ररेखा, उत्तरायण, वीर हमीर, चित्तौड़ की चिंता, अभिशाप, ये पांच रचनाएं इंपॉर्टेंट है रामकुमार वर्मा की। रेणुका पथिक, रेणुका किसकी है? राम रामधारी सिंह दिनकर की है। पथिक मानसी राम नरेश त्रिपाठी की है। रेणुका दिनकर की है, पथिक राम नरेश त्रिपाठी की है, और ग्राम्य गीत भी राम पथिक मिलन, ठीक है, इसकी ट्रिक है मिपस्वा, मिपस्वा नरेश, यानी मिलन पथिक फिर स्वप्न, ठीक है, मिलन पथिक स्वप्न, ये किसकी है? ये रामनरेश त्रिपाठी की है। सुजान रसखान रसखान की है, प्रेम वाटिका रसखान की है, हमीर रासो शारंगधर की रचना है। युगाधार सोहनलाल द्विवेदी की है, दूध बताशा सोहनलाल द्विवेदी की है, भैरवी सोहनलाल द्विवेदी की है। युगाधार, दूध बताशा, भैरवी सोहनलाल द्विवेदी, वासवदत्ता सोहनलाल द्विवेदी, कुणाल सोहनलाल द्विवेदी, और कुणाल मैथिली शरण गुप्त की है, कुणाल गीत नाम से। बांसुरी कुणाल गीत सोहनलाल द्विवेदी, ठीक है, बांसुरी सोहनलाल द्विवेदी, झरना सोहनलाल द्विवेदी, बिगुल सोहनलाल द्विवेदी, ठीक है। अब आपको इसमें क्या लगता है, बिगुल बांसुरी, बिगुल बांसुरी दोनों है किसकी? सोहनलाल द्विवेदी की है। वीणा, पंत, वीग्र पगुम्पल, वीग्र पगुम्पल, वीग्र पगुम्पल, याद कर लो, वीग्र पगुम्पल, वीग्र पगुम्पल, युयुग्रा, वीग्र पगुम्पल, ठीक है, वीग्र पगुम्पल, युयुग्रा। अब समझिए, वीणा, ग्रंथि, पल्लव, पल्लविनी, गुंजन, और पल का मतलब पल्लविनी है, यहां पर पल का मतलब पल्लविनी, ठीक है। वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, पल्लविनी, युगांत, युगवाणी, ग्राम्या, स्वर्ण, स्वर्ण उत्तरा, स्वर्ण स्वर्ण उत्तरा। आप समझो, वीग्र पगुम्पल युयुग्रा स्वर्ण स्वर्ण उत्तरा, वीग्र पगुम्पल युयुग्रा स्वर्ण स्वर्ण उत्तरा, वीणा ग्रंथि पल्लव गुंजन पल्लविनी युगांत युगवाणी ग्राम्या स्वर्ण किरण स्वर्ण धूलि उत्तरा। ये किसकी रचनाएं हैं? सारी की सारी पंत की हैं। वीणा, पल्लव, गुंजन, युगवाणी, ठीक, पंत की हैं, यानी सुमित्रानंद पंत। उत्तरा, लोकायतन कला और बूढ़ा चांद, ये अलग से याद करो। अब ऐसे कर लो, वीग्र पगुम पल, ठीक है, स्वर्ण स्वर्ण कलो उत्तरा, ऐसे याद कर लो। वीणा ग्रंथि पल्लव गुंजन पल्लविनी स्वर्ण किरण स्वर्ण धूलि का से क्या बताया? कला और बूढ़ा चांद, लो से लोकायतन, उत्तरा से उत्तरा। चिदम्बरा चिकलो कर लो भाई, इसी में लगा लो कहीं चिदम्बरा के लिए भी। ग्रंथि स्वर्ण किरण स्वर्ण धूलि युगपथ, युगपथ युगांतर, युयुग्रा मतलब युगवाणी, युगांत, युयुग्रा, युगपथ, युगांतर, यु से बहुत है, यु से भी बहुत है, ठीक है, युगांतर युगपथ पंत की है। परिवर्तन वाणी किरण वीणा पल्लविनी युगांत ग्राम्या, ये पंत की है, इतनी है पंत की, और बहुत आती है पंत की, ये भी सोचिएगा। मुकुल त्रिधारा बिखरे मोती, एक और है बिखरे मोती, मुकुल त्रिधारा बिखरे मोती किसकी है? सुभद्रा कुमारी चौहान की। स्वदेश के प्रति सुभद्रा कुमारी चौहान, जलियांवाला बाग सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है। झांसी की रानी सुभद्रा कुमारी चौहान। संसद से सड़क तक सुदामा पांडे धूमिल की रचना है। और मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट हम लगाते हैं इसको, क्योंकि इसमें कहा कि एक आदमी, इसकी कविता जो है, इनकी जो सुदामा पांडे धूमिल की कविता है संसद से सड़क तक, इस कविता में कहते हैं कि एक व्यक्ति रोटी बेलता है, और दूसरा व्यक्ति रोटी खाता है। एक व्यक्ति रोटी बेलता है, दूसरा व्यक्ति रोटी खाता है, और एक तीसरा व्यक्ति भी है, न रोटी को खाता है न रोटी को बेलता है, वो सिर्फ रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूं कौन है, मेरे देश की संसद मौन है। सुदामा पांडे धूमिल जी की रचनाएं सीधे वार करती हैं अव्यवस्था के खिलाफ, ठीक है। तो ठीक है, चलिए मैं कमेंट पढ़ लेता हूं, सब कुछ सही सही चल रहा है, ठीक है, यही अच्छा है। आ, कमेंट आपकी कभी कभी बीच में डिस्कनेक्ट हो जाती हैं, लेकिन आप लोग कमेंट करिए, कोई दिक्कत नहीं, घबराइए नहीं, हम आपके साथ हैं। तो संसद से सड़क तक सुदामा पांडे धूमिल, यहां पर कभी कभी पूछा जाता है कि धूमिल उपनाम से कविताएं लिखने वाले पूरा नाम क्या था? सुदामा पांडे। कवित्त रत्नाकर सेनापति की हैं, अनामिका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की, सूरसागर, सूरसारावली और साहित्य लहरी। यहां पर अक्सर साहित्य लहरी पूछी जाती है क्योंकि इसमें सूर नहीं लगा है। भ्रमर गीत पूछ लिया जाएगा सूरदास की, तो साहित्य लहरी खासा इंपॉर्टेंट है। सूर पचीसिम सूर लगा है। शब्द रसायन देव, अष्टधाम देव, ठीक है, और रस विलास देव, सुजान विनोद देव। सुजान सागर देखिए घनानंद की है, लेकिन सुजान विनोद देव की है, रीतिकालीन कवि हैं। कुमार रासो दलपति विजय, पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई, हिंदी का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो है, चंदबरदाई इसके लेखक हैं, आप जानते हैं, आदिकाल का यह महाकाव्य है, ठीक है। कामायनी जयशंकर प्रसाद की रचना है, आंसू जयशंकर प्रसाद की रचना है, लहर जो है जयशंकर प्रसाद की है, झरना जयशंकर प्रसाद की, चित्राधार जयशंकर प्रसाद की, कानन कुसुम जयशंकर प्रसाद की है, करुणालय जयशंकर प्रसाद की, उर्वशी जो है गीत नाट्य है। देखो उर्वशी जो है ये गीत नाट्य है, ठीक है, ये भैया जयशंकर प्रसाद का है। उर्वशी काव्य जो है वो रामधारी सिंह दिनकर की एक पुस्तक है, उर्वशी वो है, ठीक है, हाँ उर्वशी काव्य है वो, इनका ये गीति काव्य है, गीति काव्य कह सकते हैं, कविता भी है और गद्य भी है, पद्य भी है, ठीक है। उर्वशी चंपू कह सकते हैं, चंपू कह सकते हैं, चंपू काव्य गद्य पद्य मिश्रित है। तो ये जयशंकर प्रसाद का भी है और दिनकर का भी है, इसमें आप टेंशन मत लो, ठीक है। तो यहां समझो, अब यहां देखो, प्रेझ आल काका, ठीक है। अब यहां देखो, प्रेम पथिक झरना आंसू लहर कामायनी कानन कुसुम, ठीक, प्रेम पथिक झरना आंसू लहर कामायनी कानन कुसुम, ठीक, ये इतना याद कर लो। प्रेम पथिक झरना लहर चित्राधार कानन कुसुम करुणालय, ठीक है, उर्वशी, ये किसकी है? जयशंकर प्रसाद की है। परमाल रासो और बीसल देव रासो, परमाल रासो जगनिक की है, बीसल देव रासो नरपति नाल की है। इसमें बीन याद रखो, बीन, बी से बीसल देव रासो, ना से नरपति नाल, और परजग याद रखो परमाल रासो जगनिक। सुदामा चरित, परमाल रासो को आल्हा खंड भी कहा जाता है। कि हिया की बात ही अना छाड़ो, अब आगे के सुनो हवाल, बड़े लड़ैया महुबे वाले, जिनकी बेड़ी बहाए तलवार। सुदामा चरित नरोत्तम दास, आपने पढ़ा होगा, विप्र सुदामा बसत हैं सदा आपने धाम, और भिक्षा करी भोजन करें हिये झपें हरिनाम। कि धोती फटी सी लटी लकुटी अरु पाई पान की नहीं सामा, पूछत दीन दयाल को धाम बतावत अपनो नाम सुदामा। ये सुदामा चरित है और ये ऐसी काव्य कृति है। नरोत्तम दास सीतापुर में रहते हैं, सीतापुर में ही जन्म हुआ, सिधौली के पास बाड़ी ग्राम में हुआ। बड़ा सौभाग्य का सौभाग्य की बात है कि उसी सीतापुर में हमारा भी जन्म हुआ, लेकिन हम कभी नहीं हो पाए, कोशिश किए नहीं हो पाए, लेकिन ये महान कवि थे और सुदामा चरित जैसी ऐसी अनुपम कृति, अनुपम कृति देकर, अतुल्य कृति देकर गए, जो आज नहीं आगे करोड़ों वर्षों तक प्रासंगिक रहेगी। ऐसी भाषा, शुद्ध सुंदर सरल सरल सी भाषा का प्रयोग, बड़ा आनंददायक यह कविता है। पूरी किताब बहुत अच्छी है और एकमात्र ही इनकी कृति मिलती है सुदामा चरित। ठीक है। कर्णफूल नरेंद्र शर्मा की है, प्रवासी के गीत नरेंद्र शर्मा, पलाशवन नरेंद्र शर्मा, रक्त चंदन नरेंद्र शर्मा, ये आती रहती हैं। भस्मांकुर नागार्जुन की है, सतरंगे पंखों वाली, प्यासी पथराई आंखें, तुमने कहा था। अब यहां पर देखो, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है, और तुमने कहा था नागार्जुन की कविता है। तुमने कहा था प्यासी पथराई आंखें, सतरंगे पंखों वाली, भस्मांकुर नागार्जुन, रक्तचंदन पलाशवन, प्रवासी के गीत, कर्णफूल नरेंद्र शर्मा। अच्छा, अब एक चीज देखो, चंदन कहां मिलता है? वन में। पलाश कहां मिलता? वन में। और प्रवासी गीत कहां गाते हैं? जंगल में। कर्णफूल कहां मिलते हैं? फूल भी जंगल में। तो अब ये समझ लो, नेचुरल सारी रचनाएं इनकी हैं, इसी सियास पहचान लेना। भस्मांकुर नागार्जुन, सतरंगे पंखों वाली, नागार्जुन प्यासी पथराई आंखें, और तुमने कहा था नागार्जुन। ठीक है। हजार हजार बाहों वाली, बहुत इंपॉर्टेंट, हजार हजार बाहों वाली नागार्जुन, और विजयपाल रासो नाल सिंह, रसमंजरी नंददास, श्रीरामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, कृष्ण गीतावली। अब यहां पर हम आपको ट्रिक देते हैं तुलसीदास की कृतियों की। पाजा वैब राक, ठीक है, और क्रगी रादो वीरा, क्रगी रादो वीरा, पाजा वैबराख, क्री से कृष्ण गीतावली, गी से गीतावली, रामचरितमानस, दोहावली, विनय पत्रिका, रामाज्ञा प्रश्नावली, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग्य संदीपनी, बरवै रामायण, रामलला नहचू और कवितावली। इतनी बारह प्रामाणिक रचनाएं हैं, याद कर लो, ठीक है, तुलसीदास की। हनुमान बाहुक जो है ये कवितावली में, हनुमान बाहुक कवितावली के परिशिष्ट में संलग्न है, तो कुछ विद्वान इनकी ये तेरहवीं कृति मानते हैं, कुछ विद्वान इसको कवितावली का एक अंग मानते हैं, ठीक है। तो चांद का मुंह टेढ़ा, गजानन माधव मुक्तिबोध, ये बहुत आती है, ये बहुत आती है, इंपॉर्टेंट है। हारे को हरिनाम हो दिनकर, हारे को हरिनाम, हारे को हरिनाम दिनकर, नीम के पत्ते दिनकर, ठीक। आत्मा की आंखें रामधारी सिंह दिनकर, इतिहास के आंसू रामधारी सिंह दिनकर, नीम के पत्ते रामधारी सिंह दिनकर, हारे को हरिनाम रामधारी सिंह दिनकर, आत्मा की आंखें रामधारी सिंह दिनकर, हारे को हरिनाम रामधारी सिंह दिनकर, इतिहास के आंसू रामधारी सिंह दिनकर, कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर, रश्मिरथी रामधारी सिंह दिनकर, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर। तो ये रामधारी सिंह दिनकर की कृतियां हैं। कुरुक्षेत्र, हुंकार, रेणुका, परशुराम की प्रतीक्षा रामधारी सिंह दिनकर, बावरा अहेरी, बावरा अहेरी अज्ञेय। अच्छा, ये बावरा अहेरी सूर्य को कहा गया है, याद रखना, प्रश्न पूछा जाएगा कि बावरा अहेरी काव्य कृति में अज्ञेय ने बावरा अहेरी किसे कहा है, तो सूर्य को कहा है। पूर्वा अज्ञेय की है, चिंता अज्ञेय की है, इत्यलम अज्ञेय की है, कितनी नावों में कितनी बार अज्ञेय की है, तार सप्तक अज्ञेय का संपादन है, इत्यलम अज्ञेय का है। गंगावतरण जगन्नाथ दास रत्नाकर की कृति है। युगधारा नागार्जुन, युगाधारा आपने पढ़ा था, उनकी नहीं थी। अब युगधारा पढ़ रहे हैं, युगाधार युगधारा दो अलग अलग रचनाएं हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूं युगधारा किसकी थी, युगाधार किसकी थी, भूल गए मैं। युगाधार युगांतर पंथ की थी, एक व्यक्ति की युगाधार भी है। हाँ, युगाधार सोहन, अब देखो युगाधार पढ़ो, कंफ्यूजन नहीं। युगाधार सोहनलाल द्विवेदी युगांतर पंथ की है, और युगांतर पंथ की है, और फिर युगांत, अब आगे क्या था देखो, युगधारा नागार्जुन की है। वैदेही वनवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध का है, प्रिय प्रवास हरियोध का है, रस कलश हरियोध का है, चोखे चौपदे हरियोध का है, प्रद्युम्न विजय हरियोध का है, चुभते चौपदे हरियोध का है, रसिक रहस्य हरियोध का है, ठीक है।
प्रेमाम्बु प्रस्रवण अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, प्रेमाम्बु प्रवाह हरिऔध, उद्धव शतक जगन्नाथ दास रत्नाकर, गंगा लहरी जगन्नाथ दास रत्नाकर, श्रृंगार लहरी जगन्नाथ दास रत्नाकर, हिंडोला जगन्नाथ दास रत्नाकर, हरिश्चंद्र जगन्नाथ दास रत्नाकर, विष्णु लहरी जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचनाएं हैं। ठीक है, सो मैंने आपको इतनी रचनाएं याद करवा दी, पढ़ाई बताई, जैसा बन सका मैंने ट्रिक्स भी बताई। और प्रिय प्रवास, पद्म प्रसून, चुभते चौपदे, चोखे चौपदे और वैदेही वनवास, रसकलस, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की आपको मैंने रचनाएं बताई हैं। युगाधार और युगधारा, युगाधार आपने सोहनलाल द्विवेदी की पढ़ी, युगांतर पंत की पढ़ी, युगांत भी पंत की है और युगधारा नागार्जुन की है, ये ध्यान रखने की बात है। चित्ररेखा रामकुमार वर्मा की है, चित्रलेखा भगवती चरण वर्मा की, और चित्ररेखा काव्य एक और है जो जायसी जी का भी है। ठीक है, तो आपको ये सारी चीजें मिली। और त्रिपथगा अज्ञेय की भी कृति है जो कि गद्य कृति है, और त्रिपथगा गुप्त जी का, मैथिलीशरण गुप्त जी का काव्य भी है। और इत्यलम चिंता हरिऔध जी की है, हरी घास पर क्षण भर, सॉरी अज्ञेय जी की है, अज्ञेय जी की चिंता इत्यलम अज्ञेय जी की है, हरी घास पर क्षण भर बावरा अहेरी, और कितनी नावों में कितनी बार, ये हरिओ सॉरी अज्ञेय जी की हैं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की रचनाएं हैं। बहुत ज्यादा पूछी जाती रहती वाली रचनाएं जो हैं हमने आपको करा दी हैं। ठीक है, चलिए, बहुत सारे व्यक्ति जुड़े हैं हमारे साथ जी, जो पाए आएगा वो पाएगा। आकाश गौर जी है।